हाय एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है Laxmi kitchen में एक नई वीडियो के साथ। तो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं पोहे। पोहे टमाटर बनाएँगे। आज हम टमाटर के साथ पोहे बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की recipe बनाना। तो सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई ले ली। कढ़ाई के अंदर डाल दिया ऑयल। ऑयल हमने यहाँ पर सरसों का यूज़ किया है। आप चाहें तो इसकी जगह जो भी आपको, जो भी आपके घर में यूज़ करते हैं वो ले सकते हैं। ऑयल हमारा अच्छा सा गर्म हो चुका है। अब इसमें डाल देंगे हम राई, क्योंकि पोहे बनाते वक्त हमें जीरे का यूज़ नहीं करना चाहिए। पोहे में राई डालते हैं, राई से बहुत अच्छे पोहे बनते हैं। तो फ्रेंड्स, जो मेरे चैनल में नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके आगे जो बेल आइकन बटन है उसे प्रेस कर दीजिए। तो ये देखिए, टमाटर हमने इसमें डाल दिए। टमाटर को अच्छा सा फ्राई होने देते हैं और इसके आगे जो बेल आइकन बटन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि आगे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो आप देख सकते हैं टमाटर का कलर हल्का हल्का चेंज होना स्टार्ट हो चुका है। इसे हमें हल्का गोल्डन करना है। तो इधर हम पोहे जो उनको अच्छा सा वॉश कर लेते हैं। दो से तीन पानी हमें पोहे को वॉश करना चाहिए। इसमें मैंने डाल दी हल्दी पाउडर आधा टेबल स्पून और नमक स्वाद के अकॉर्डिंग और लाल मिर्च पाउडर आधा टेबल स्पून। ये अपने स्वाद के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। अगर आपको तीखा पसंद हो तो तीखा आप थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हैं। इसको भी अच्छा सा मिक्स कर देते हैं। आज पोहे के अंदर हम ना ही हरी मिर्ची डालेंगे, ना ही कोई आलू, ना ही कोई मटर, ना ही कुछ, बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाएँगे। बिल्कुल टमाटर और पोहे के साथ बहुत ही टेस्टी recipe बनती है। तो आप देख सकते हैं टमाटर और ये अच्छे से मेल्ट हो चुके हैं। अब इसमें डाल देते हैं हमने मूंगफली के जो गोटे होते हैं कच्चे, वो कच्चे मूंगफली के गोटे डालेंगे इसके अंदर और इसको भी इसके साथ ही फ्राई कर लेंगे, टमाटर के साथ इसको फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छे पोहे बनेंगे और बहुत ही टेस्टी लगते हैं और बहुत ही हेल्दी recipe बन रही है ये। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको recipe अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मूंगफली के जो गोटे थे वो भी अच्छे से भुनकर रेडी हो चुके हैं और इधर हमारे जो पोहे थे वो भी हमने अच्छे से वॉश करके रख लिए हैं। इसके अंदर हमने दो से तीन पानी इसको निकाल दिया है तो उसके बहुत अच्छे साफ़ हो चुके हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये भी अच्छे से भुनकर रेडी हो चुके हैं एकदम बिल्कुल। अगर फ्रेंड्स आपको recipe अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में, रिलेटिव में चैनल को शेयर कीजिएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया उनका बहुत बहुत धन्यवाद, और जिन्होंने नहीं किया उनसे फिर से रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो देखिए ये अच्छा सा भुनकर रेडी हो चुका है। इसमें डाल देते हैं पोहे। तो पोहे को मैंने, मैं बता रही हूँ आपको, पहले ही मैंने वॉश करके रख लिया था, दो से तीन पानी अच्छे से निकाल दिया था, क्योंकि पोहे के अंदर बहुत गंदगी होती है तो इसको अच्छा से साफ़ करना चाहिए। तो ये देखिए मैंने दो से तीन पानी साफ़ कर लिया था और इसको देखिए आप कितने बढ़िया हमारे वाइट वाइट पोहे हैं। अब इसको अच्छा सा मिक्स कर देते हैं। आप कलर देख रहे हैं कितने अच्छा है हमारे पोहे का कलर आ चुका है एकदम बढ़िया। तो ये देखिए इसको अच्छा सा मिक्स कर देते हैं पूरी तरीके से और मिक्स करने के बाद में हम ये आप देख रहे हैं पोहे का कलर कितना सुंदर आ चुका है। ये पोहे एकदम खिले खिले हैं, एक एक पोहे आप गिन सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको recipe अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख कर बताइएगा। और ये देखिए पोहे हमारे बनकर रेडी हो चुके हैं। तो मैं इन्हें अलग बर्तन में सर्व कर लूँगी। देखिए कितने खिले खिले पोहे बने हैं, बिल्कुल एक भी एक दाना हमारा खिला खिला poha बना है।
और बच्चों, बड़ों सभी को बहुत पसंद होता है और झटपट बनने वाली रेसिपी है और हेल्दी रेसिपी है तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये देखिए मैं इसको अलग बर्तन में सर्व कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं एक ऐसी सिंपल सी और आसान सी रेसिपी के साथ Laxmi kitchen. तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि अगर आपको अच्छी लगे तो भी, अगर ना लगे तो भी इसमें क्या कमी थी वो भी आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो थैंक यू, बाय बाय।